Winters की शुरुआत होते ही हमारे मेन्यूज़ पर, स्पेशली शादियों के मेन्यूज़ पर इन दिल्ली moong dal halwa ज़रूर फीचर होता है। यूं कह लीजिए कि अगर moong dal halwa नहीं बनेगा तो शायद शादी नहीं होगी। और कई ऐसे लोग हैं जो शादियों में जाते ही सिर्फ moong dal halwa खाने हैं because it's yummy. सबसे पहले मूंग दाल को हमें भिगोना है करीबन 3 से 4 घंटे। उसके बाद जितना भी एक्सेस पानी है उसे फेंक देना है और 1 कप मूंग दाल सोक होने के बाद यूं कुछ ऐसे हो जाएगी। अब इस मूंग दाल को हमें पीसना है। You can use a mixer grinder. सबसे पहले हम देसी घी 1 कप गरम करेंगे। गर्मा गर्म देसी घी के अंदर हम डालेंगे 1 बड़ा चम्मच सूजी का, साथ ही डालेंगे 1 बड़ा चम्मच बेसन का। ना इन दोनों को हल्के से जब तक के भूरा नहीं हो जाते इनको पकाना है। लिसन टू this, ये जो आवाज़ है ये है Semolina यानी सूजी की, और ये जो दरदरापन है ये एक अच्छा टेक्सचर देगी और हलवे को नीचे चिपकने नहीं देगी। सूजी हल्की भूरी हो गई है, इसके अंदर हम डालेंगे ये पिसी हुई मूंग दाल। एक सबसे ज़रूरी टिप, मूंग दाल को हमेशा हल्की आंच पर ही पकाते हैं वरना उसमें गुठलियां पड़ जाती हैं। Now it may seem कि घी बहुत ज़्यादा है, बट जस्ट वॉच, ये सारा का सारा घी, ये पूरी की पूरी दाल पी जाएगी। On slow flame, keep cooking this. Just mash it a little. जब तक ये भुन रहा है हम लोग इसकी चाशनी बना लेते हैं। एक पैन में हम डालेंगे करीबन 1 कप पानी और उसमें जाएगी 1 कप चीनी। चीनी को बॉईल करना है, थोड़ी देर पकाना है। एज वाटर is boiling उसके अंदर हम डाल सकते हैं केसर और थोड़ा सा इलायची powder. Again saffron is optional, इलायची actually enhances the taste, so इलायची ज़रूर डालिए। शुगर सिरप पक गया, इसे बंद कर देंगे। अब सिर्फ इंतज़ार है इसके ब्राउन होने की। एज you see, धीरे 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 ये क्रम्बली होता जा रहा है मिक्सचर, और जैसे जैसे इसका रंग चेंज होगा ये बिल्कुल एक सैंडी टेक्सचर की तरह हो जाएगा।
Now it has started bubbling. Look at that. Still a bit yellow. We need to take it to lighter shade of brown. Now, just look at that. कैसे सारा दरदरा हो गया और इसका रंग भी जो है ब्राउन होना शुरू हो गया है। इसे इस स्टेज पर बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, कीप स्टरिंग it, otherwise ये बिल्कुल जल जाएगा। Look at that, ये इवनली ब्राउन हो चुका है। एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आप घर पर ये बना रहे हैं, इस स्टेज पर घी के साथ आप इसे निकाल कर अलग से रख सकते हैं, मतलब ये खराब नहीं होगा करीबन 1 महीने तक। और जब भी आपको moong dal halwa खाना है, make a sugar syrup, add to it moong dal halwa, 5 minute में तैयार। This is the perfect time without any delay. हम इसमें डालेंगे हमारी चाशनी। टेक अ स्टेप बैक क्योंकि ये ऊपर को आएगी। Take the heat to high and just cook it. इसे तब तक पकाना है जब तक कि पूरी की पूरी चाशनी ये अब्जॉर्ब ना कर ले, और जितनी ये चाशनी और पानी अब्जॉर्ब करेगी, जो halwa है उतना ही खिल कर उभर कर निकलेगा। Continuously keep stirring this. अच्छे से रिड्यूस करना है। एट this stage हम इसके अंदर डाल सकते हैं चॉप्ड पिस्ता, चॉप्ड बादाम, चॉप्ड काजू and pretty much whatever you like in terms of dry fruits. इसे और भूनना है, इसको थोड़ा सुखाना है। इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये ढंग से पानी को सोख ना कर ले और थिक ना हो जाए। और जैसे ये थिक होगा, जो घी है it'll start oozing out और ये साइज छोड़ेगा। Look at that. And we turn it off. Moong dal halwa is done. Nice creamy halwa. A little more. Just a little bit of pistachio. Good to go. Moong dal halwa done.